एलो फ्रेंट्स वेलकम तो अवर यूट्यूब चैनल दोस्तों आज हम लिके आये हैं पी आया शेंसर जो की मोशन के साथ वर्क करता है इसके सामने से जब कोई भी मुवेल अब्जेक्ट निकलता है तो यह वर्क करने लगता है यह इसको फिट करने के लिए नहोंने से इसके अंदर एक फीचर होता है वो भी आपको दिखाएंगे नॉर्मली यह लाइट में वर्क नहीं करता है और यह दो बायर वड़ी बायर हैं जो यह हैं इसकी सप्लाई की वायर और शोटे वाली वायर है जो दोस्तों यह इसकी आउटपुट वायर है इसको आप किसी भी बल्ब के साथ जा कोई भी इसमें आप लाइट लगाना चाहते हो जहां कुछ और लगाना चाहते हो तो जिसको ब्रक करना है तो वो लगा सकते हो मुवेबल अब्जेक्ट के साथ कि इसको इंसुलेशन डेप कर देते हैं ताकि यह आपस में टच ना होने बाए जिस प्लाइवार को हमने प्लग कर देना है एक वार लाइट अन होके यह आफ हो जाएगी जी देखिए दोस्तों यह लाइट में वर्क नहीं करता है यह अभी भी लाइट आ रही है इसके अंदर देखते हैं इसके अंदर क्या है जो कि इसको लाइट में वर्क करने नहीं दे रहा इसके लिए हमने इसको खोल लेना है सबसे पहले और यह है दोस्तों इसका शोटा सा सर्कुट है यह और यह है इसका प्यायर सेंसर जो आप बड़े वाला देख रहे हो साइड में शोटा सा जो वाइट सा दिख रहा है दोस्तों यह लगा हुआ है यह जो आपको पता ही आए कि लाइट डिपेंडेंट रिजिस्टेंस होता है जब इस पर लाइट पड़ता है तो यह वर्क नहीं करने देता जो आगे लगा हुआ है इसके सरकुट इसके लिए हमने एक शोटा सा टेप का पीस लेना है इंसुलेशन टेप ले देना है दोस्तों और फिर से इसको उसी तरह फिट कर देंगे जैसे हमने इसको खुला था और हम इसको वर्क करवा के देखते हैं और देखिए जब लाइट भी जल रही है फिर भी यह अन हो जाएगा अब इस तरह दोस्तों आप इसको जूज में ले सकते हो दिन में भी और आत में भी थैंक्स फॉर वाचिंग वाइवीडियो इसको वाइवीड़ करेंड़ियो फॉर दोस्तों आपक हम करेंगा इसको जो जोज सकते हैं